इस वीडियो में जो हम वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स का एक बहुत बड़ा मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Cameroon vs Algeria के बीच। मैच का वेन्यू होगा कैमरून, रात में 10:30 PM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ा मैच है। कैमरून और अल्जीरिया, इन दो बड़े फुटबॉल प्लेइंग अफ्रीकन नेशंस में कोई एक ही पहुंच पाएगा वर्ल्ड कप में, एक बड़ा नेशन बाहर हो जाएगा। फिलहाल फीफा रैंकिंग भी देखिए, कैमरून की 38 है, अल्जीरिया की 43 है। बहुत क्लोज मामला है यहाँ पे और दोनों ही टीम्स में कई बड़े स्टार प्लेयर्स भी खेलते हैं, तो ये मैच प्रिडिक्ट कर पाना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। अब हम बात करते हैं एफकॉन में क्या हुआ। एफकॉन आपको याद होगा, अभी एक डेढ़ महीना पहले हमने एफकॉन कवर किए थे, कैमरून में ही हुआ था, होस्ट नेशन था ये, और कैमरून सेमीफाइनल तक पहुंचा था। जबकि अल्जीरिया जो कि लास्ट टाइम का एफकॉन विनर था, इनको वन ऑफ द फेवरेट बोला जा रहा था एफकॉन जीतने का, लेकिन उलटफेर का शिकार हुआ था अल्जीरिया और ये पहले ही राउंड में बाहर हो गया था एफकॉन से, और इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा खराब रहा था अभी जो एफकॉन कंक्लूड हुआ है। तो श्योरली एफकॉन एफकॉन की हार के बाद पहले राउंड में जो बाहर हुआ, बहुत क्रिटिसाइज हुआ अल्जीरिया। अब वो यहाँ पे बाउंस बैक करना चाहेंगे, अपने फैंस को ट्रीट देना चाहेंगे वर्ल्ड कप में क्वालिफिकेशन स्पॉट पाके, और सेम यही कोशिश कैमरून की भी होगी। और ये मैच भी कैमरून के घर में है, वहीं जहां अल्जीरिया ने अच्छा नहीं किया था, और सेम उसी स्टेडियम में मैच होने वाला है। फिलहाल ये दो लेग का मैच होगा, पहला लेग कैमरून के कैमरून के घर में, तीन चार दिन बाद दूसरा लेग अल्जीरिया के घर में होगा, फिर जो दोनों का मिला के विनर निकलेगा वो पहुंचेगा वर्ल्ड कप में। तो मैच पूरी तरह से इवन है, यहाँ पे कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता मेरे अकॉर्डिंग कौन जीतेगा। दोनों टीम्स एक दूसरे को हरा सकती है, दोनों के पास अच्छे अच्छे प्लेयर्स अवेलेबल है। अब तो ये दोनों टीम्स यहाँ तक कैसे पहुंची, अल्जीरिया अपने ग्रुप में ग्रुप में टॉप टॉप में फिनिश करके पहुंची, ग्रुप ए में थी ये, नंबर वन में फिनिश किया, छः में चार जीते, दो ड्रॉस थे, पच्चीस अच्छे गोल मारे, चार ही कंसीड किए और फोर्टीन इनके पॉइंट थे। वहीं कैमरून भी अपने ग्रुप में टॉप में फिनिश करके पहुंची, ग्रुप डी में थे, छः में पाँच जीते, एक हारे, बारह गोल मारे, तीन कंसीड किए और फिफ्टीन इनके भी पॉइंट थे। तो दोनों टीम्स ने अपने अपने ग्रुप में अच्छा किया, खासतौर पे अल्जीरिया ने ज़्यादा अटैकिंग वाइज अच्छा किया, लेकिन जो इनके ग्रुप की लास्ट की दो टीम्स थी ना, उनमें बहुत ज़्यादा क्वालिटी भी नहीं थी। फिलहाल इस मैच में कोई क्लियर कट फेवरेट नहीं है। हाँ एक चीज़ है, जो ऑड्स है ना वो कैमरून के फेवर में जा रहे हैं, इनको फेवरेट बता रहे सिर्फ इस वजह से क्योंकि रिसेंट फॉर्म में अच्छे हैं, क्योंकि इन्होंने एफकॉन में अच्छा खेला और दूसरा इनके पास होम एडवांटेज है। बट मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा होम एडवांटेज फैक्टर होगा। अल्जीरिया भी बहुत बड़ी टीम है, ऑल्दो एफकॉन में जैसा भी उनका खराब परफॉर्मेंस रहा, लेकिन ये पूरी तरह से कैमरून को हरा सकते हैं। तो फिलहाल मैं एक बैलेंस टीम बनाने वाला हूँ, मैं किसी टीम को एज नहीं दूंगा, मैं बैलेंस बनाऊंगा, कुछ प्लेयर अल्जीरिया कुछ प्लेयर कैमरून के मिक्सअप करूंगा अपनी स्मॉल लीग टीम में। और दूसरी बात, आपको श्योरली इस मैच में क्रेडिट प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, तो मेरे अकॉर्डिंग कुछ बड़े प्लेयर्स तो ड्रॉप करने पड़ेंगे, तो थोड़ा इन्वेस्टमेंट भी आप सोच समझ के करना। तो फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 43 या 4400 के आसपास सब साला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले कैमरून की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे कोई क्लियर कट फेवरेट तो है नहीं। अगर मैं कैमरून के छः प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में तो मैं अल्जीरिया के भी पाँच प्लेयर पिक करूंगा। अगर मैं कैमरून के पाँच प्लेयर पिक करूंगा तो मैं अल्जीरिया के छः प्लेयर पिक करूंगा एक बैलेंस बनाने के लिए, यानी कि मैं किसी एक टीम को एज नहीं देने वाला। तो कैमरून के लिए उनके दो मिडफील्डर अंगीसा जो नेपोली के लिए खेलता है और नागामलियू, ये दोनों इस मैच में बाहर हैं। अंगीसा का ना होना अपने आप में एक बहुत बड़ा लॉस होने वाला है। तो फिलहाल कैमरून की इलेवन देखते हैं। ओनाना इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है फाई, मकोंडी, नागाडियू और एम्बाइजो। अभी के लिए दोस्तों ना यहाँ पे मुझे नहीं पता किस टीम की क्लीन शीट आ जाएगी, किसी की भी आ सकती है। कैमरून भी क्लीन शीट रख सकती है और अल्जीरिया भी क्लीन शीट रख सकती है, और दूसरा यहाँ पे तो वन वन टू टू के भी अच्छे चांस है। स्टिल मैं एक बैलेंस बनाने के लिए ना दो दो डिफेंडर दोनों जगह से पिक कर रहा हूँ, दो कैमरून दो अल्जीरिया, क्योंकि क्या भरोसा किसकी क्लीन शीट आ जाए, तो इस वजह से मैं एक बैलेंस बना रहा हूँ डिफेंस सेक्शन में। बट अगर आप किसी एक टीम को एडवांटेज दे रहे हैं, मान लीजिए आप कैमरून को एडवांटेज दे रहे हैं, तो मे भी आप थ्री वन तीन कैमरून के डिफेंडर एक अल्जीरिया ऐसा कर सकते हैं, या आप अल्जीरिया को एडवांटेज दे रहे हैं इसका रिवर्स कर सकते हैं, तीन अल्जीरिया के डिफेंडर एक कैमरून का डिफेंडर, अपने अकॉर्डिंग आप करना। बट फिलहाल के लिए मैं दो दो का बैलेंस बना रहा हूँ डिफेंस सेक्शन में। अभी के लिए इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे फाई एंड नागाड्यू। नागाड्यू हेडर्स में बहुत अच्छे हैं, एफकॉन में इन्होंने बहुत अच्छा किया था, डिफेंसिव वाइज भी बहुत अच्छा किया था, और यह जो फाई है ये बंदा अटैकिंग वाइज बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा इस प्लेयर के पास असिस्ट पोटेंशियल है। तो अभी के लिए मेरी टॉप टू चॉइस रहने वाले हैं। अगर मेरे को थर्ड चूज करने हुए मे बी मैं मकोंडी के साथ जाऊं, बट एम्बाजू भी ठीक ठाक है, बट अभी के लिए मैं दो को ही चूज कर रहा हूँ, एनागाडियो और फाई को, दो डिफेंडर मैं वहां से भी चूज करूंगा एक बैलेंस बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर पाना दोनों टीम्स को बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। मिडफील्ड में हुंगला और गोएट डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, जिसमें Goyet proper defensive minded player है। अगर आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा इनके साथ जा सकते हैं। ये मे बी बीस बाईस save point without goal assist देने वाले प्लेयर है, बट अभी के लिए मेरी चॉइस रहेंगे हुंगला। बहुत अच्छा एफकॉन किया था, आई थिंक मैं गलत नहीं हूँ तो तीन असिस्ट इन्होंने एफकॉन में किए थे तीन चार मैचेस में, और डिफेंसिव वर्क भी किया था, मतलब इनके पास असिस्ट पोटेंशियल भी है, डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं। तो अभी के लिए हुंगला मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे इनके मिडफील्ड सेक्शन में, और एंगूसा की गैर मौजूदगी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कुंडे ठीक ठाक है, बट सबको लेना पॉसिबल नहीं, अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ। इकाम्बी मस्ट पिक रहेंगे, फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अबू बाकर के बाद जो इनके सेकंड टॉप स्कोरर थे इकाम्बी थे, और आपको याद होगा आई थिंक इन्होंने बारह तेरह गोल्स मारते, इन दोनों ने तेरह गोल्स मारते थे, तो उसमें से बारह गोल्स में अबू बाकर और इकाम्बी का ही कंट्रीब्यूशन था। बहुत बहुत इंप्रेसिव फॉर्म में थे ये दोनों, और इकाम्बी अपने क्लब में भी अच्छा कर रहे हैं, लियोन में खेलते हैं फ्रेंच लीग में, बहुत अच्छे गोल स्कोरर हैं। तो मैं अभी के लिए इनको श्योरली पिक करूंगा फॉरवर्ड सेक्शन में। वैसे आपके पास बहुत आई थिंक छः या सात ऑप्शन मिलेंगे फॉरवर्ड सेक्शन में, सिर्फ आपको तीन ही पिक करने होंगे, बट स्टिल जिस तरह की ये फॉर्म में ना क्लब फुटबॉल में भी और इंटरनेशनल फुटबॉल में भी, तो मैं अभी के लिए इकाम्बी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता, इनको मैं यहाँ पे श्योरली पिक करने वाला हूँ। अब बचे अबू बाकर और चूपो मोटिंग। चूपो मोटिंग बायर्न म्यूनिख के लिए खेलते हैं, अच्छे प्लेयर हैं।
वहाँ पे लेवेंडोस्की के बैकअप के तौर पे खेलते हैं, लेकिन इनको जब भी मौका मिला ना गोल असिस्ट करते हैं। बट एक चीज़ मैं नोटिस कर रहा था एफकॉन में भी, वैसे भी मैंने नोटिस किया है कैमरून की टीम में कि इनको कभी भी फुल 90 मिनट नहीं दिए मैनेजर। मतलब क्या करते हैं, वैसे तो अब यहाँ पे एक न्यू मैनेजर आ गए, स्टिल इनको जल्दी सब्सिट्यूट किया जा रहा था। जबकि अबू बाकर इनके टॉप स्कोरर थे, इनके पेनल्टी टेकर थे, आई थिंक सात या आठ गोल इन्होंने मारे थे चार या पाँच मैचेस में, बहुत अच्छी फॉर्म में थे एफकॉन में। और अभी जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर है उनमें भी इनके दो गोल हैं और ये ऑन पेनल्टीज भी होंगे, तो मैं इनको तो श्योरली पिक करूंगा। अभी के लिए मैं चूबा मोटिंग ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक प्लेयर वहां से भी श्योरली ले आऊँगा, वो है उनका ही स्टार प्लेयर अल्जीरिया का रियाद मारेज। तो मैं इस वजह से सबको पिक नहीं कर सकता। फॉरवर्ड सेक्शन में तीन ही स्पॉट है, तो चूबा मोटिंग इग्नोर करके इकाम्बी और अबू बाकर के साथ जा रहा हूँ फॉरवर्ड सेक्शन में। अब कोई श्योर कैमरून बैक कर रहा है एक वन नील टू नून टाइप की विक्ट्री के साथ, तो मे बी आप इन तीनों को पिक कर सकते हैं, या आप ऐसा भी कर सकते हैं अबू बाकर को तो पिक कीजिए, इकाम्बी आप ड्रॉप करने का रिस्क लेके चूबा मोटिंग के साथ जा सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं इकाम्बी और चूबा अबू बाकर को चूज करके चूबा मोटिंग को ड्रॉप कर रहा हूँ। तो ये कैमरून की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये इनके अभी तक के वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के स्टेट हैं कैमरून के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 43 या 4400 के आसपास सब साला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं अल्जीरिया की। बॉल ही इनके गोलकीपर होंगे। अब आप गोलकीपिंग सिलेक्शन ना पूरा फिफ्टी फिफ्टी एम बोली हो या कैमरून के गोलकीपर है ओनाना, आप अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना क्योंकि दोनों टीम्स एक दूसरे पर अटैक करेगी। खासतौर पे अल्जीरिया अवे जाके गोल मारने का सोचेगी, तो आप किसी भी गोलकीपर के साथ जा सकते हैं। सिलेक्शन एम बोली का ज़्यादा है, बट आप ओनाना के साथ भी जा सकते हैं। पूरा फिफ्टी फिफ्टी कॉल लेगा, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ। मैं फिलहाल एम बोली के साथ जा रहा हूँ, बट आप चाहें ओनाना को भी कर सकते हैं। मैं अपना रीजन बताता हूँ तो एम बोली को क्यों पिक कर रहा हूँ, क्योंकि मैं अटैक सेक्शन में दो अटैकर ले आ रहा हूँ, इकाम्बी और अबू बाकर। तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ थोड़ा ज़्यादा अटैक यहाँ पे कैमरून कर सकती है, बट आप अपने अकॉर्डिंग कॉल गोलकीपिंग सेक्शन में ले सकते हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे, अटल है, मंडी है, बेन बेन लार्मी है, लामरी और बेन सेबीनी है। फिलहाल के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया मैं एक बैलेंस बना रहा हूँ, तो दो डिफेंडर मैं वहां से पिक कर रहा हूँ, तो दो मैं यहाँ से भी पिक करूंगा। अभी के लिए इनके दोनों फुल बैक्स मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। अटल फ्रेंच लीग में खेलते हैं, बहुत अटैकिंग फुल बैक है और डिफेंसिव वर्क भी अच्छा करते हैं, और बेन सेबीनी तो भी बहुत ज़्यादा अटैकिंग है। ये तो कभी कभी corner kick, free kick, even ये कभी कभी पेनल्टी भी लेते हैं अपने क्लब में। यहाँ तो नहीं लिया, यहाँ तो शायद महारेज या स्लिमानी में ही कोई लेगा, बट एक चांस रहता है। तो अभी के लिए मेरी टॉप टू चॉइस है। बाकी आयसा मांडी भी ठीक ठाक है, हेडर्स में अच्छे हैं, लेकिन अभी के लिए मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ। आप अटल या बेनसबीनी के प्लेस में आयसा मांडी के अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। फिलहाल के लिए ये मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे, बेनसबीनी और अटल इनके डिफेंस सेक्शन में। डिफेंसिव मिडफील्ड में गुइडोरा इग्नोर कर सकते हैं, बेनाशर खेलेंगे इनके साथ जो कि एसी मिलान के लिए भी खेलते हैं और इस टीम के one of the top player में काउंट होते हैं। ये बंदा डिफेंसिव वाइज भी अच्छा है और असिस्ट पोटेंशियल भी बहुत अच्छा है, और मिडफील्ड में मेरे पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन भी नहीं मिले, तो मैं अभी के लिए बेनाशर को श्योरली रिकमेंड करूंगा मिडफील्ड सेक्शन में। अब रियाद मारेज इस टीम के टेलिस्मैन है, आप जानते ही हैं मैनचेस्टर सिटी के प्लेयर है, कितने बड़े प्लेयर हैं और सिटी में पेनाल्टी लेते हैं, यहाँ भी पेनाल्टी लेते हैं। ऑल्दो एफकॉन में इन्होंने मिस की थी, लेकिन अभी भी मुझे उम्मीद है कि पूरी यही पेनाल्टी लेंगे। श्योरली पिक करूंगा, गोल असिस्ट मारने में केपेबल है, इनके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। और एक top captain vice captaincy option भी रहेंगे इस मैच में, तो फॉरवर्ड सेक्शन से एक लौते पिक हमारे रहेंगे अल्जीरिया से। अब सोफियान फिगुली हो गए, इस्माइल स्लिमानी हो गए, दोनों अच्छे प्लेयर हैं, बट दोनों फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, स्पॉट ही नहीं बच रहा क्योंकि मैं अबू बाकर, इकाम्बी और महारेज के साथ जा रहा हूँ, तो ये दोनों वैसे ही हम इग्नोर कर रहे हैं। फिगुली रिसेंट फॉर्म बिल्कुल अच्छी नहीं है, क्लब फुटबॉल में भी अच्छा नहीं किया, यहाँ भी नहीं कर रहे हैं। स्लिमानी अच्छे प्लेयर हैं, गोल्स मार सकते हैं, तो कोई हल्का सा अल्जीरिया की तरफ ऐसे दे रहा है तो आप स्लिमानी पिक करके टोको इकाम्बी, मैं अबू बाकर को ड्रॉप करने का तो नहीं दूंगा सजेशन, टोको इकाम्बी को ड्रॉप करके आप स्लिमानी के साथ जा सकते हैं। बट फिलहाल मैं महारेज, टोको इकाम्बी और अबू बाकर के साथ जा रहा हूँ और इस वजह से मैं कह रहा था मैच रिस्की है क्योंकि इतने सारे ऑप्शन है, कोई ना कोई बड़े प्लेयर ड्रॉप करने पड़ेंगे। मिडफील्ड से एक प्लेयर और ले जा रहा हूँ, यूसुफ बिलाइली, इनका भी कोई बहुत अच्छा एफकन नहीं गया महारेज की तरह, बट स्टिल इस प्लेयर ने पास्ट में बहुत गोल्स मारे हैं, गोल असिस्ट मारने में केपेबल हैं और थोड़े बहुत डिफेंसिव वर्क कर सकते हैं, तो अभी के लिए मैं बेलाइली के साथ भी जा रहा हूँ। तो ये अल्जीरिया की प्रोबेबल इलेवन थी, यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी और ये इनके वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के स्टैट हैं। और आप देखिए यहाँ पे स्लिमानी के सात गोल थे, बट अनफॉर्चुनेटली इनको ड्रॉप करना पड़ रहा है। फिर महारेज के थे, फिगुली के भी तीन गोल थे, एक गोल चार असिस्ट बिलाइली का भी था। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैंने एक बैलेंस टीम बनाई है तो मेरी प्रिडिक्शन भी एक बैलेंस ही रहेगी। मैं एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ये किसी भी साइड टू वन हो सकता है, two one Algeria, two one Cameroon, किसी भी साइड ये मैच जा सकता है। तो ये मेरी अभी के लिए डेमो रफ टीम है। एम बोहली मैंने लिया गोलकीपर, आप कैमरून के गोलकीपर जो है ओनाना, उनके साथ भी जा सकते हैं। दो डिफेंडर यहाँ से मैंने लिए, फाई और नगरलियू, यहाँ मैंने बेंसेबिनी और अटल लिए, हुंगला है, बिलाली और बेनाशा है, रियाद महारेज है, इकाम्बी और अबू बाकर है। अब हम वन वन ड्रॉ के साथ जा रहे हैं। I think Mahrez Abu Bakr या महारेज इकाम्बी या अबू बाकर महारेज, ये कॉम्बिनेशन बेस्ट रहेगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। अगर आप इकाम्बी के प्लेस में स्लिमानी ले रहे हैं तो अबू बाकर स्लिमानी ये भी कॉम्बिनेशन अच्छा रह सकता है। अगर आप एक अल्जीरिया विक्ट्री के लिए जा रहे हैं, आप महारेज स्लिमानी या महारेज बेलाइली, ये कॉम्बिनेशन कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अगर आप एक कैमरून विक्ट्री के लिए जा रहे हैं, अबू बाकर इकाम्बी का कॉम्बिनेशन बेस्ट रहेगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।